प्रमुक्त बांग यह है कि जब अप्रेल में लॉक्डाउन रहा एक दिन का उत्पादन नहीं हुआ मई के अंदर एक दिन का उत्पादन नहीं हुआ है और गौर्मेंट 31 मई तक लॉक्डाउन करा है तो इतने दिनों का विजली का बिल चुकाना उद्यों की नहीं बहुत बहरी है इट इस डाट बलो टुए यूनिट क्योंकि क्या है जब एक पैसे का प्रोडक्शन नहीं हो तो आदो को देने में बहुत तक्रीब होती है फिक्स चार्जेश मिनिमुम बिलो का जिसे एक किलो वाट पर अगर यूनिट आपको वापर में है आप एक किलो वाट पर एक यूनिट पत वापरो तो भी यूनिट का आपको पैसे लगेंगे सबसे बड़ी चीज क्या है जो सरकार स्वेम बिजली तीन रुपे पचीशे में करिती है हमें वो छे रुपा संतर पैसे चे रुपे नभी पैसे में बिसकॉम की तरुष सेल करती है आज वही बगर वापरे वह एक यूनिट हमको पचास रुपे से लेके 200 रुपे तक पढ़ रहा है माइक्रो यूनिट हो चाहे स्मॉल स्केल हो चाहे मीडियम स्केल विजली हो ऐसे यूनिट जिनका रॉम मेटीरल जिसका खाना ही बिजली है जिनको दलसर बारा वारा 15 लाग रुपे महिने का भी देना पढ़ता है उनको देना पढ़ता है वो लोग आज बहुत परिशानी बें कि एक पैसे का विजी उतना हो आपढ़ते हुए 15 लाग का बिल अपरेल का 15 लाग का बिल मैई का भरना तो जब lockdown खुल लाएगा हम सरकार के पास धन्ना देंगे सरकार के पास जाएंगे शिवराजी हमारे मानिये जो मुख्य मंतिरी शिवराजी चोहां सामें उनसे हम मिलेंगे पसनली और अपना दुख व्यक्त करेंगे और उनसे उमीद करते हैं कि पूरा देश पूरा देख रा है और सबसे बड़ी चीजी है सर कि आठ राज्यों ने इसका संङ्यान लेके माफ कर दिया है चाहे वह WIN गुजरात हो महराश्ट हो रहिस्तानों चक्रिस गड़ों अंध्रप्रदेश हो इन सब लोग ने इसका संङ्यान लेके आठ प्रदेश ने इसका बिज़नि कि अविगा मिल्मास कर दो